नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे यूटूब चैनल पे आज हम लोग क्लास 7 जो की बिहार बोर्ड स्टूडेंट्स के लिए है उनका बिहार बोर्ड का जो टेक्स्ट पुक है उससे हम लोग class 7th का प्रहाई कर रहे हैं और class 7th का फर्स्ट चेप्टर है ठीक है तो फर्स्ट चेप्टर का फर्स्ट लेक्चर हो चुका है जिसमें हम लोग यहां तक complete कर चुके है अब जो second topic है इसी chapter का वो है भूमिगत जल एक महतवपून स्रोत तो इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे अभी तक आपने इस chapter का फर्स्ट वीडियो नहीं देखा है तो प्ले जा करके वो वीडियो देखिए प्लेलिस्ट में मौजूद होगा और यह दूसरा lecture इसका होगा तो अच्छे से इस lecture को समझना है तो इसका फर्स्ट लेक्चर वो देखना बहुत ज़रूरी है तो आएए इस वीडियो के शुरुआत करते हैं और इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे भूमिगत जल एक महत्वपून स्रूत तो यहाँ पर एक वर्ड आया भूमिगत जल यह भूमिगत जल क्या होता है भूमि से पता चला है भूमि का मतलब क्या होता है यह भूमि है तो भूमि का मतलब क्या होता है धर्ती तो धर्ती के अंदर जो जल मिलता है धर्ती के अंदर जब हम लोग चापागल या फिर जो हैंड पंप होता है तो उससे पानी धरती के अंदर से निकलता है तो वैसा जल जो भूमी के अंदर होता है यानि कि धरती के अंदर होता है उस जल को क्या बोलता है भूमी का जल बोलता है और यहाँ पर लिका हुआ है एक महतुपून सुरोत तो यहाँ पर सुरोत क्या होता है शुरूत का मतलब क्या होता है तो शुरूत का मतलब होता है वैसा जगह या फिर वैसा वस्तु जहां से हम कोई चीश प्राप्त करते है वो क्या कलाता है शुरूत कलाता है जैसे हम लोग वाटर का यूज करते हैं तो हम लोग वाटर कहां से लाते हैं तो कोई वेक्ति कुवा एंगलिस में इसको पिलते हैने में साझ जुन कॉना में का खुआ हमस्य उसको पूलते हैं इसको समझते हैं तो यह करें आपके कि क्या आपने कभी चापा नल या फिर हैंड पंप अत्वा नलकूप के लिए बोरिंग होते देखा है आप जरूर देखोंगे कि अपने आसपास अपने घर के आसपास में क्या होता है बोरिंग होते हुए या फिर हैंड पंप के लिए क्या है जो मिस्तिरी है वो एथे नल कूपो में लगे समान क्यों नहीं होती है? ऐसे है अजिसे Hoe फैमिली में आफ inee च्वहbig से कहें खांव में क्यों लंभाई समान सब्सक्रूस, जब खामली में की नल को ちょे कहीं होता है हर एक जगह की pipe की लंबाई होती है वो different होती है कहीं कहीं पर उपर ही मिल जाता है कहीं कहीं पर बहुत नीचे जाना पड़ता है तो यह ऐसा क्यूं है तो क्या करा है कि आप उन कारीगरो अथवा अपने से बड़ो से इस बारे में बात करेंगे तो जानकारी मिलेगी कि सभी जगह पर समान गहड़ाई तक pipe नहीं डाली जाती है कुछ अस्थानों पर यह गहड़ाई कम तो कुछ अस्थानों पर अधिक होती है इसका कारण क्या है तो इसका कारण कम तो अधिक गहड़ाई पर जल के अस्तर का मिलना है इसका मतलब क्या है कि कहीं कहीं पर जल जो है मा कम में ही हो जागा और कहीं कहीं पर बहुत नीचे मिलता है तो इसलिए बहुत नीचे डालना पर था इसलिए कहीं कहीं पर पाइप के लंबाई क्या हो जाती है अब क्या करें आपे कि इसका कारण कम और अधिक गहराई पर जल के अस्तर का मिलना है पाइप डालने के लिए बो एक पिक्चर लिए है उस ही से समझा देते हैं आपको, तो यहां पे आपधी है कि जब बारिस होती है यहां प्रेसिपीटेशन इसको बोलता है थीक है तो क्या कर Bin कि जब बारिस होती है तो बारिस का पानी यह क्या है स्वाइल मतलब का होता है मियटी तो मिट्टी के उपर क्या होता है जम जाता है और धीरे धीरे स्वायल में क्या होता है बहुत सारे छिद्रों होते है और उन्हीं छिद्रों से यह जो जल है वो नीचे आकर के एकत्रित हो जाता है और नीचे आकर के एकत्रित कहां पर होता है क्योंकि इसके नीचे में क्या हो जो किश्टन होता है जमा और द्यरे द्यरे धेल जमां होते होते हैं एक लेवल में आ जाता है आदम है यहां पर आल आहाएं भूम जल किसको बोलते हैं भौम मतलब समझ लेजिएगा भूमी का तो भूमी का जो जल अस्तर है वो क्या होता है कि जब यहां पर पानी भड़ा हुआ तो इसका जो उपरी लेयर है यहां पर देख सकते यह जो यह पानी का क्या है यह वाटर का उपरी लेयर है तो इस लेयर को इसके सबसे उपरी लेयर उसको क्या बोलते हैं भौम जल अस्तर बोलते हैं क्या बोलते हैं इसको भौम जल अस्तर बोलते हैं अब आगे देखते हैं और क्या करा है कि यह अस्तर पृत्वी की सता से एक मीटर अंदर से ले करके अनिक मीटर की गहराई तक हो सकता है तो यहां पर भौम जल अस्तर कहां स यह जो भॉम जल अस्तर है अभी हमने बताया कि यह जो वाटर लेवल है इसका सबसे उपरी लेयर को क्या बोलते है और इसके नीचे जो जितने भी यह वाटर है इनको क्या बोलेंगे तो इनको बोलेंगे भॉम जल का मतलब क्या होता है जो भूमी के अंदर वाला जो जल होता उसको क्या बोलते हैं अब क्या है कि भावमल जल का सिरोत कि यहां पर इसका सिरोत का मतलब का है जहां से हम कुई चीज प्राप्त करते हैं जाहां से अपना बाटर प्राप्त करता है वह इस बहॉम पाने शोचा है कि वर्शा हो ने के बाद प्रिथी की सत्व प्रिद्धि प्रिप्री राटरी के tobwis आप North नो जाता है तो 53 थी कि धर्ति के सतर पे क्या हो जाता है पानी इकठा हो जाता है और जब यह पानी कठा हो जाता है। तो कुछ समय बाद देखेगा कि क्या है पानी गायब हो गया सुख जाता है तो यहिं पर रिस nak कर के यहाँ पर जल यहां पर इकथा हुआ उसके बाद धीरे-धीरे-धीरे-धीरे-डीरे रिस्ट करके नीचे चला आता है यहीं से इसका क्या होता है पुन्ह पूर्ति हो जाती है और क्या करा है ऑनगा किकूल इस चीज को समझने के लिए यानि कि भौम जल जाता कहा है इस चीज को समझने के लिए एक क्रिया कलाब करते है ठीक है एक एक्टिविटी करते है और उससे से आपको आसाने से समझ में आ जाएगा जैसे क्या बोल रहा है कि आटा चालने या चानने की चलनी लीजिए उसमें स चलनी के नीचे एक बर्तन रख दिया गया ठीक है और बर्तन के ऊपर क्या रख दिया गया चलनी चलनी में क्या है मिट्टी अब देखते हैं कि अब चलनी की खाली जगह में धीरे धीरे पानी भर्ट दीजिए कुछ समय के उपरांत फिर जर डालिए प्रेचन किजिए तो क्योंकि उसमें चिद्र है और चिद्र होने के कारण यह जो वाटर है वो कहां पर चला जागा इस बर्तन में जाकर करके जमा हो जागा तो ठीक ऐसे ही हमारा जो भॉम जल वाला प्रोसेस है वो काम करता है तो आपको समझ में आ गया होगा क्या इसी परकार गमले में लगे पौधे की जल को पानी में नहीं मिलती है सही बात है इसी तरीके से मिलती है अब बात करते कि भॉम जल जल भर तथा भॉम जल अस्तर क्या होता है तो क्या करें कि वर्सा जल नदियां तलावो जहीलों तथा जल मिट्टी से रिस्कर-भूमी के नीचे रिक्थ अस्थानों तथा दरारों में क्या हो जाता है कि भर देता है दरारों को क्या कर देता है भर देता है यानि कि वर्सा जल जब वारिस होती है तो नदियों तलावों जीलों तथा जल की मिट्टी से रिस्ट कर भूमी के रिक्त स्थानों तथा दरारों को भर देती है भूमी के अंदर जल के तब नोट्सरें साो को अन्तह्समी अश्यंदन कहते हैं यानि कि वैसा प्रोसेस जीस में वर्षा ave जल मुल ली इहां पर बारिस हुए और बारिस होने के बाद यह जो वर्षा का जल वो रिस्ट करके कहां चला गया है यहां पर चला गया यह आप बुलू बुलू देख रहे है यह क्या है वाटर है ठीक है तो यहां पर रिस्ट करके चला गया है और यह रिस्ट करके अंदर जाने का प्रोसेस को क्या बोलते है अंतह अश्यंदन बोलते हैं क्या बोलते हैं अं अचयकर कर सकते कि अंदर वाटर टेबल में चला जाता है तो उस प्रोसस को क्या रिके तो इनीतृरेशन बोलते हैं क्या बोलते हैं तो एक है अप्तों करते हैं प्रकीरियां दोरा उपयोगंे जा चुंकि पूल पूर्ति हो जाते हैं आनी कि वहूंॡ वाघर हैं तो बोडिंग से पानी निकालते है तो क्या हो जाता है यह वाटर जो है वो कम होगा धीरे धीरे खतम हो जाएगा लेकिन जब बारिस होती है तो यह फिर से क्या हो जाता है भर जाता है और वह भरता कैसे है तो इन फिल्टरेशन के द्वारा है यानि कि जब बारिस होती है तो इस यहां पर इकट्ठा है उसको क्या बोलेंगे, जल भर बोलेंगे, जल बर, इस जल को समाने था नल कूपो द्वारा निकाला जाता है, और यहां पर जाकरके एक टंकी जैसा, उकठा हो गया, वाटर, भार स्ट, भाम जल ऐकलते हैं, भॉम जलस्तर कैसे गिरता है अब देखिए यहां पर एक एक जामपल के तौर पर समझते हैं जैसे यहां पर देख सकते हैं यहां पर इस पिक्चर से ही समझाते हैं आपको जैसे भॉम जलस्तर का गिरना अब यहां पर बारिस हुई पानी आकर की कठा हो गया अब इसी में हम एक hand pump डालते हैं माली जी यहां पर हम क्या किये pipe डाल दिये और pipe से एक hand pump बनाते हैं और एक hand pump से water गिराते हैं इसको देखिए यह है और यहां hand pump से क्या है water गिर रहा है उपर इसका handle है माली जी तो क्या कर रहा है कि यह hand pump से अगर हम water निकालेंगे तो धीरे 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 तो क्या हो जागा भॉम जल अस्तर क्या हो जागा नीचे चला जागा जैसे माली जी एक बाल्टी में क्या है पानी भरते और पानी भड़ा हुआ है अब इसमें से मग से हम निकालते जाएंगे निकालते जाएंगे तो बाल्टी में जो जल का लेबल है जल का जो अस्तर है वो मग से नहाते हैं तो क्या करते हैं कि जब बाल्टी में जो पानी भड़ा हुआ उसके मग से जब वाटर निकालते हो तो उसका जो लेवल है वो क्या होते जाता है नीचे चला जाता है और एक बार ऐसा आता है जब हम नहीं चलाते हैं पम को तो बाल्टी से पानी क्या हो जाता ठीक उसी तरीके से यह जो वाटर लेवल है भौम जल है वो भी क्या हो जागा खतम हो जागा जब बारिस नहीं होगी तो आई होप यह समझ में आया होगा अब देखते हैं क्या है कि क्या पड़ी क्या पड़ी पूर्ती यह मुप्यों की मातरा समान है क्या हम जल भर से निरंत ऐसा करने से भौम जल का जो अस्तर है वो नीचे चला जागा और चापागल का हो जागा सूख जागा और क्या करा है कि भौम जल पूर्टी की सबसे प्रमुख प्रकिरिया वर्षा के जल का रिसना है अभी हमने देखा कि जब वारिस होगी और वारिस का जल रिस करके आनि क इन्फिल्ट्रेट होके कहां जागे भॉम जल में तभी वो उसमें पुनापूर्ती हो सकती है कम वर्षा या वर्षा जल रिशाओ के लिए उपलब्ध भूमी की कमी से भॉम जल के अस्तर में का होती है गिरावट आती है मतलब भॉम जल यह जो भॉम जल है इसके अंदर इसक आला कारण है या तो कम बर्सा बारिस नहीं हुई तो भी बहुं जल अस्तर क्या चला जागा ग्राउंड वाटर नीचे चला जागा या फिर बरसा जल के रिशाव के लिए जो उपलब्ध भूमी है उसकी अगर कमी हो जाएगी तो वहां से भी क्या हो जागा भॉम जल अस्तर में गिरा उटा जाएगा जैसे इसको एक एक जामपल के तौर पर देखते हैं माली जी यह क्या है खाली लैंड है इसको एक एक जामपल के तौर पर समझते हैं तो माली जी यह क्या है खाली लैंड है अब यहाँ पर बारिस होगी यहाँ पर ब पर से चार्ज हो जागा इसका इन्फिल्ट्रेशन के त्रूँ इसमें क्या हो जागा फिर से पानी भड़ जाएका तो ग्राउंड वार्टर का लेवल आपके हिसाब से क्या होगा उठेगा या फिर गीरेगा जाहिर सी बात है गीरेगा क्यों क्योंकि यहां पर वर्षा जल को रिस करके अंदर जाने का जो जगह है वो कम हो गया है अब इससे क्या हुआ है जैसे कि जामपल के तौर पर देखते हैं पटना के बारे हम बताते हैं पिछले साल ने क्या हुआ था कि इतनी बारिस हो इतनी बारिस ही यह पटना का द्रिस है तो क्या है कि इतने घर बने हुए तो यहां पर जो बारिस होगी तो इसके बारिस को पानी को इसके बारिस का जो पानी है उसको अंदर जाने के लिए जगह ही नही कि आदमी के द्वारा खुद बनाई हुई विपदा है जिससे क्या हो गया था पटना के बहुत से लोग प्रभावित हुए तो उनका घर डूब गया था क्यों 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 लोगों ने क्या बना दिया था जहां से बर्सा का जल नीचे रिस्ट करके अंदर जाना चाहिए था वहीं पिए लोग घर बना दिये तो वर्सा को यह जो जल है वो जमा हो जागा इकठा हो जागा रिस्ट करके अंदर जाने के लिए उसके पास क्या है कोई जगह ही नहीं है तब क्या कराई कि इससे यहां का ग्राउंड वाटर का जो लेबल हो क्या हो जागा नीचे चला जा करता है यह तो समझ में आ गया अब आगे देखते हैं तो क्या करें कि अस्थानों पर अत्य धिक वर्सा से अक्सर उत्तर विहार में क्या जाती है बार आ जाती है यहां पे उत्तर में नेपाल में कहां पर हो जानते में जब बारिश होगी तो बारिस होता है तो इसका पानी बहुत सारी नदियां है जो माउंटेन से निकलती है तो ये नदियां क्या करते है नेपाल वाला एरिया में भी जो बारिस होता है उसका पानी दोनों का पानी ले करके यहां पे आ जाती है इससे क्या हो जाता है कि यहां कि जो नदियां है वो इस वाटर को होल्ड नहीं कर पाते हैं संभाल नहीं पाते हैं जिससे क्या हो जाता है कि नदियों से पानी है वो बाहर निकल गड़के फिल्ड में फैल जाता है और उसी चीज को क्या बोलता है हम लोग बार बोलते हैं ठी कराए कि कि आपने सरी चेतरों में जलो कुरती की पाइपलानों से जल रिस्टे देखे हैं कि आपने नलों से जल बहते देखा है बहुत बार यह तो common है यानि कि कहीं पे जाईएगा पाइप फुटा हुआ है और उससे जल का है बाहर निकलते जाता है क्या आप जल पीते समय गिलास में कुछ जल छोड़ देते हैं जाहिर से बादे कुछ ना कुछ छुटी जाता है इन आदतों में सुधार लाकर हम पानी की बर्बादी को रोक सकते हैं यानि कि कहीं पर पाइप फुटा हुए उसको जल्दी से तुरत क्या कर देना मरमत करके उसको सुधार करके और मा सिक्स में आपको वाटर कंजर्वेशन के बारे में बताया गया है यह जल प्रबंधन एवं भूमिगत जल की पुनह पूर्ती की पुनह पूर्ती का अच्छा उदारन है हमारे राज में अनेक अस्तानों पर जल भंडारन एवं पुनह पूर्ती के लिए तलाब पोखर सब्सक्राइब करते हैं उन सबी को किया जाए रहा है रिनोवेटरक गाले के फिर से बनाया जाएं याशल की में क्यों झाप सफाई हो रही है ऐसा क्यों कि राउना ऊंगारे के कारण की घ्राउनी है बाँट ज differenti यूज रहा है और लोग बरबाद भी कर रहे हैं आजकल इसलिए ग्राउंड वाटर का जो लेवल हो नीचे चला गया है इसलिए सरकार ग्राउंड वाटर लेवल को मेंटेन करने के लिए जल जीवन हर याली मिसन लाई है ठीक है अब आगे देखिए तो वर्सा जल के आपने खेतों में जल प्रबंधन के लिए किसान क्या कर सकते हैं कि सिचाई के लिए जल के मित्वियाईता कर सकते मित्वियाई मतलब क्या होता है कम खर्च करने वाला मित्वियाई मतलब क्या होता है कम खर्च करने वाला और मित्वियाईता का मतलब क्या है कम खर्च करना तो क्या है कि जो किशान है वो भी वाटर है उसको क्या कर सकते कम खर्च कर सकते कैसे इसके उधारन की रूप में हम ड्रीप बुंद सिच्चाई के बारे में जान सकते हैं अब यह ड्रीप बुंद सिच्चाई क्या है इस विधी में कम व्यास के पाइपों से जल पौधों की जरू तक पहुंचाया जाता है और जल की बरबादी नहीं होती है इस पर कारियदी नलकूपो के जल को पाइप दारे खेतों में ले जाकर इस प्रिंकलर द्वारा सिचाई करने पर भी जल की खपत कम होगी इसको एक पिक्चर के थूरू समझते हैं जैसे देखी यहां पर यह के पास पानी गिराया जाता है और बाकी जो एरिया है जैसे आप एक एक जामपल के तौर जैसे आप समझ सकते हैं से कि जो बाकी नॉर्मल किसाने वो क्या करते थे पूरे खेत किसी चाई करने तो पूरे खेत को पटा देंगे पूरे खेत में पानी डाल देंगे इससे क्या होगा कि पौधा जो है वो बाकी एरिया में कितना पानी उससे उसको कोई फर्क नहीं पड़ता है उसके जर के पास कितना पानी है इससे उसको फर्क पड़ता है तो क्यों हम उसके जर के पास ही पानी दे क्योंकि इस वाले एरिया में जो पानी भड़ा हुआ रहेगा वो तो जीचा हो जागा इवाइपोरेट हो करके चला जागा इससे हमारा पानी भरबाद हो जागा इसलिए जुह हमें जरूरत कि चीज के है कि पाधों को पानी देने के लिए तो क्यों ना डाइक्ट हम पाधों के जरू महीं पाणी एब ड्रीप पानी जहाँ और पानी जो है बेकार जो खाली जग़ा है वहाँ पर पानी डालने से जो वाटर इवैपोरेट हो जाता है इस से वाटर की बरबादी नहीं होगी तो यह तरीका है किसानों को अपनाना चाहिए ठीक है अब क्या करे हैं? कि अपने देखा होगा कि गंले के पौधे को कुछ दिनों तक जल नम मिले तो वो मुरिजिया जाता है अब जो अगला लेक्चर होगा वो इसी चेप्टर का जंगल पे होगा ठीक है तो डिटेल में एनालीसिस करना डिटेल में समझाना बच्चों को यह बहुत जरूरी है आई होप आपको समझ में आया होगा सिर्फ आय रीडिंग दिये और चेप्टर खतम कर दिये तो यह जरू कंप्लिट वीडियो देखने के लिए जितने भी साइंस के चेप्टर से उन सभी का कंप्लिट वीडियो आपको मिलेगा तो उन सभी वीडियो को देखने के लिए वह जब भी वीडियो अप्लोड हो उसका नोटिफिकेशन आपको मिले इस लिए आप क्या कि जे चैनल को सब सब्सक्राइब कर लिजे अभी तक नहीं किया है तो और बेल आइकन को भी प्रेस कर लिजे जिससे कि हम जब वीडियो डाले तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए ठीक है तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जंगल के जंगल वाला टॉपिक ले करके तो तब तो के ल